नमस्कार दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर में कई बार कई सारी जो परेशानियाँ वो हमारे सामने आ जाती है और ऐसे में यहाँ पर हम एक ऐसी ही परेशानी को लेकर के बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर SBI बैंक में अगर फ़ोन में आपका ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपको करना होगा ये काम और इस वीडियो में हम इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप अगर ऐसे और भी वीडियोस देखना चाहते हो हमारे चैनल gds khabar को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही साथ बेल वाला आइकन को दबा करके ऑल वाला ऑप्शन भी जरूर सेलेक्ट कर ले ताकि आपको हमारे द्वारा बनाए गए ऐसे जितने भी वीडियोस हैं उनकी जो भी जानकारी हो सबसे पहले मिले। देखिए, अगर आपके पास ओटीपी नहीं आ रहा है तो आप sbi को टैग करके ट्वीट कर सकते हैं, जिसमें बैंक की ओर से आपको जवाब मिलेगा। साथ ही sbi otp की शिकायत का पूरा प्रोसेस भी आपको बताएगी। देश की सबसे बड़ी सरकारी बैंक अपने कस्टमर की सहूलियत के लिए ऑनलाइन बैंकिंग के साथ ही ऑनलाइन अकाउंट खोलने का मौका देती है, जिसके चलते कामकाजी लोग अपने ज़्यादातर काम ऑनलाइन बैंकिंग के जरिए पूरे कर सकते हैं। ऐसे में कई बार कस्टमर के सामने ओटीपी की समस्या आती है, जिसमें कस्टमर के मोबाइल पर बैंक की ओर से भेजे जाने वाला ओटीपी रिसीव नहीं होता है, जिस वजह से कस्टमर अपना अकाउंट ऑनलाइन न तो ओपन कर पाते और न ही कोई ट्रांजेक्शन ही कर पाते। ऐसी समस्या अगर आपके साथ हो रही है तो हम आपको इस समस्या के निदान के बारे में बताने जा रहे हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में। देखिए, ओटीपी के बिना हो सकती है मुश्किल। ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए कस्टमर को ओटीपी की जरूरत होती है। इसके अलावा कई दूसरे कामों के लिए भी ओटीपी जरूरी होता है। अगर आपके मोबाइल पर ओटीपी नहीं आ रहा तो आपको इसे जल्द ही ठीक करा लेना चाहिए। कई बार जो फ्रॉड लोग होते हैं वो सिम का क्लोन बना लेते हैं और ओटीपी उनके मोबाइल पर पहुंच जाता है, जिससे वो बड़ी ही आसानी से आपके अकाउंट को साफ कर सकते हैं। तो ट्विटर के जरिए मांग सकते हैं मदद। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आ रहा तो आप sbi को टैग करके ट्वीट कर सकते हैं, जिसमें बैंक की ओर से आपको जवाब मिलेगा। साथ ही sbi otp की शिकायत का पूरा प्रोसेस भी आपको बताएगा। तो कैसे करें ओटीपी की शिकायत? State Bank of India की ओर से जारी की गई जानकारी के अनुसार नेटवर्क की वजह से भी कई बार ओटीपी नहीं मिल पाता है, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये दिक्कत नेटवर्क की वजह से नहीं है तो आप इसकी शिकायत कर सकते हैं। तो यहाँ पर शिकायत करने के लिए आपको ट्विटर के बारे में मैं बता चुका हूँ कि ट्विटर पर जाकर के आप sbi को टैग करके शिकायत कर सकते हैं। ये जो जानकारी है आपको कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर आप या आपके कोई दोस्त इस परेशानी से जूझ रहे हैं तो उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा। ऐसे और भी वीडियोज़ अगर आप देखना चाहते हो तो gds khabar को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।